नमस्कार दोस्तों, मैं राजेंद्र तिवारी आप सभी लोगों का मेरे चैनल jyotish mantraa में हार्दिक स्वागत करता हूं। अगर आप मुझसे और मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे दी गई सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए तथा साथ ही बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। जैसे कि आप सबको पता ही है कि आने वाली चौदह जनवरी, चौदह जनवरी से कुम्भ मेला शुरू होने वाला है प्रयागराज, यानी जिसका पुराना नाम इलाहाबाद है। वैसे तो कुंभ का स्नान जो होता है वो डेली जितने दिन भी कुंभ रहता है सभी दिन स्नान का बहुत महत्व है, लेकिन उनमें से कुछ खास तिथियां हैं, कुछ खास समय हैं जब स्नान का एक विशेष महत्व होता है और उन्हीं, अ, स्नानों को हम प्रमुख स्नान या शाही स्नान कहते हैं। यहाँ मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि मैं जो स्नान की तिथियाँ बता रहा हूँ वो प्रमुख स्नान है या उनमें से कुछ स्नान जो है वो शाही स्नान है। तो बात करते हैं पहले प्रमुख स्नान की या पहले शाही स्नान की। तो कुंभ मेले का जो पहला शाही स्नान है वो होता है मकर संक्रांति। मकर संक्रांति के दिन ही पहला शाही, अ, शाही स्नान होता है और इस वर्ष जो मकर संक्रांति है वो चौदह या पंद्रह तारीख को आने वाली है। हम बात करते हैं दूसरे शाही स्नान की। तो कुंभ मेले का जो दूसरा शाही स्नान है या दूसरा प्रमुख स्नान है वो पौष माह की पूर्णिमा के दिन आएगा और इस वर्ष जो पौष माह की पूर्णिमा है वो इक्कीस जनवरी सोमवार को है। अब बात करते हैं हम तीसरे शाही स्नान या तीसरे प्रमुख स्नान की। तो कुंभ मेले का जो तीसरा शाही स्नान है या तीसरा प्रमुख स्नान है वो पौष मास की एकादशी को होता है, जो कि इस वर्ष इकतीस जनवरी गुरुवार को है। बात करते हैं चौथे शाही स्नान की। तो कुंभ मेले का जो चौथा शाही स्नान या कह सकते हैं कि चौथा प्रमुख स्नान है वो माघ मास की मौनी अमावस्या को होता है और इस वर्ष मौनी अमावस्या चार फरवरी सोमवार को आएगी। अब बात करते हैं हम पांचवें शाही स्नान की। तो कुंभ मेले का पांचवा स्नान बसंत पंचमी को होता है और इस वर्ष बसंत पंचमी दस फरवरी रविवार को है। चलिए हम बात करते हैं छठे शाही स्नान की। तो कुंभ मेले का छठा शाही स्नान या कह सकते हैं कि छठा मुख्य स्नान माघ मास की एकादशी को होता है और इस वर्ष माघ मास की एकादशी जो है वो सोलह फरवरी शनिवार को है। तो छठा शाही स्नान सोलह फरवरी को होगा। अब बात करते हैं हम सातवें शाही स्नान की। तो कुंभ मेले का सातवां शाही स्नान या कह सकते हैं कि सातवां प्रमुख स्नान जो है वो माघ मास की माघी पूर्णिमा को होता है, यानी पूर्णिमा को होता है क्योंकि वो माघ मास में आती है इसलिए उसको माघी पूर्णिमा बोलते हैं। तो माघी पूर्णिमा को, और माघी पूर्णिमा इस वर्ष उन्नीस फरवरी मंगलवार को है। तो छठ सातवां जो शाही स्नान है वो उन्नीस फरवरी को होगा।
चलिए हम बात करते हैं अब आठवें और आखिरी शाही स्नान की। तो कुंभ मेले का आठवां और आखिरी शाही स्नान फाल्गुन मास की महाशिवरात्रि को होता है और इस वर्ष महाशिवरात्रि जो है वो 4 मार्च सोमवार को है। तो इस प्रकार से कुंभ में आठ प्रमुख स्नान या आठ शाही स्नान होते हैं। ओके, तो ये थी कुंभ में शाही स्नान से जुड़ी कुछ जानकारियाँ। हम हमारे अगले वीडियो में ये जानेंगे कि कुंभ में स्नान करना क्यों ज़रूरी है या कुंभ में स्नान करने का क्या महत्व है और कुंभ में स्नान करने से क्या लाभ मिलता है। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो और इसमें दी गई जानकारी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल jyotish mantraa को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम एक नए वीडियो के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।